कि हलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल चैंपियन जैद पर मैं हूँ आपका दोस्त मौमद जैद और दोस्तों आज मैं आप लोगों को प्रैक्टिस सेट 2.2 की एक प्रॉपर्टी बताने जा रहा हूं और उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाया है तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि प्रैक्टिस सेट 2.2 एक लास्ट प्रैक्टिस सेट है लेसन नमबर टू का उसके बाद वो चैप्टर खतम हो जाएगा प्रॉप्लम सेट बाद में हम लोग देखेंगे तो अपोलोनियस थियरम अपोलोनियस एक सेट मैथमेटि देखेंगे बागी जो चार्स हमें वो इसी के बेस पर सॉल्फ हो जाएंगे तो चलिए देखते हैं कि अगर कि अगर कि अगर मैं मिड़ पॉइंट को ऊपर जोड़ दूं वर्टेक्स से तो इस लाइन को मैं बोलूंगा मीडियन तो सेग्मेंट एडी क्या कहलाएगा मीडियन और पॉइंट डी क्या कहलाएगा मिड़ पॉइंट ऑफ सेग्मेंट पॉइंट डी इस मिड़ पॉइंट ऑफ सेग्मेंट बी सी इतना समझा आप लोगों को AD क्या कहलाएगा median median बोले तो midpoint वाली line जो vertex को join होती है अब इसके बाद अगर ये midpoint है तो ये median confirm है और अगर ये median है तो ये midpoint confirm है कोई दोनों में से एक चीज़ मिले तो ये थियराम हम लोग apply कर सकते हैं तो if हो गया ये अगर ये हुआ तो क्या होगा तो हम लोगों को एक formula बनेगा AB square plus ये side का square plus ये side का square is equal to 2AD square median का double plus 2 या तो BD square ले लो या तो DC square ले लो दोनों में से एक 2BD square or you can take 2 DC square ये हम लोगों का main formula बन जाएगा ये formula apply कैसे करेंगे आप लोगों को कहीं पर median दिया रहेगा और आप लोगों को बोलेगा BC find करो तो BC find करने के लिए आप लोग BD find करो और फिर double कर दो के तो BC मिल जाएगा फिर कहीं कहीं पर आप लोगों को सब दिया रहेगा बोलेगा median find करो फिर कहीं कहीं पर आप लोगों को यह चीजे दी रहेंगी बोलेंगी यह side find करो तो वहाँ पर यह formula apply होगा तो formula याद कर लें ab square plus ac square is equal to 2ad square plus 2bd square